आज इस वीडियो में हम तीन और स्टेट की काउंसलिंग अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं हम गुजरात स्टेट की। तो गुजरात स्टेट ने अपना प्रोस्पेक्ट पहले ही जारी कर दिया था और अभी शेड्यूल भी जारी कर दिया है। तो इसकी website M E D Adam Gujarat dot O R G है। तो इसकी वेबसाइट पर जैसे ही हम विजिट करते हैं तो इंफॉर्मेशन फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लिखा है। इसमें हम सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का शेड्यूल चेक करते हैं। तो इसमें शेड्यूल है कि आपको ऑनलाइन पिन परचेज करना है, वो सेकेंड नवंबर से लेके नाइन नवंबर 2020 तक आप कर सकते हैं ऑनलाइन इसकी वेबसाइट पर। इसमें आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे। इसके बाद में इस सेम डेट में ही आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ये हेल्प सेंटर दिए हुए हैं, इन हेल्प सेंटर पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और आपको वहां पर इन डॉक्यूमेंट्स की एक फोटोकॉपी सबमिट करनी होगी। इसका जो डेट है वो सेकेंड नवंबर 2020 से टेन नवंबर 2020 तक है। अभी इसमें जो हेल्प सेंटर दिए गए हैं थर्टी सेंटर, उनकी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। ये थर्टी सेंटर मेडिकल कॉलेज हैं, थर्टी मेडिकल कॉलेज, इनमें जाकर के आपको डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन वेरिफिकेशन करवाना होगा और वहां पर एक फोटोकॉपी देनी होगी। इसके बाद में इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं और प्रोसीजर भी दिया गया है। तो आप इसकी वेबसाइट पर ये रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस देख लें। ये फोर स्टेप में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा। ये फोर स्टेप कंप्लीट करके आप सबमिट करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से अगर आप गुजरात स्टेट के रहने वाले हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन टेंथ नवंबर 2020 तक कर दें। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे हिमाचल प्रदेश की। तो हिमाचल प्रदेश ने नोटिस जारी कर दिया है। अभी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तो इसके स्टार्ट नहीं हुए हैं, लेकिन इन्होंने अपनी website admissions dot H B U S Shimla dot in पर ये नोटिस जारी किया है। नोटिस देखते हैं तो इसमें लिखा है कि एमबीबीएस बीडीएस एडमिशन के लिए फोर्थ नवंबर 2020 से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे और टेंथ नवंबर 2020 तक ये क्लोज हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इसका शेड्यूल दिया गया है। तो ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते ही हिमाचल प्रदेश के जो रहने वाले कैंडिडेट हैं वो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके बाद में थर्ड अपडेट है वो केरला स्टेट के बारे में है। केरला स्टेट में दो टाइम फॉर्म अप्लाई हुए थे। एक तो फरवरी में फॉर्म भरे गए थे और एक 18 सितंबर 2020 लास्ट डेट थी। तो इनमें जिन कैंडिडेट ने अप्लाई किया है वो अपना नीट का स्कोर अपडेट कर दें। तो नीट का स्कोर अपडेट करने के लिए इसकी वेबसाइट पर आपको विजिट करना होगा C W dot K E M पर। वहां आपको कैंडिडेट पोर्टल मिलेगा। कैंडिडेट लॉगिन में आप एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड डाल करके लॉगिन करेंगे तो वहां आपको एक लिंक मिलेगा नीट स्कोर अपडेट का। वहां पर आपको स्कोर अपडेट करना है। इसके विषय में नोटिफिकेशन भी आया हुआ है, इसमें आप नोटिफिकेशन भी चेक कर लें। इसमें डेट भी लिखी है कि ये आप फोर्थ नवंबर 2020 तक कर सकते हैं, शाम पाँच बजे तक। तो जिन्होंने केरला का फॉर्म फिल किया है वो तुरंत ही अपना नीट स्कोर अपडेट कर दें। इसमें स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी दिया गया है कि किस प्रकार से आपने नीट स्कोर अपडेट करना है। तो ये तीन स्टेट्स के बारे में अपडेट थी। बाकी स्टेट की बारे में काउंसलिंग के बारे में जैसे ही अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।